हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। डिफेंस अपडेट भारत में आपका स्वागत है। So friends, Israel firm and company Elbit system ने हमारे भारत में एक सौ पचपन एम एम Artillery Gun का 70 परसेंट हिस्से को निर्माण करने के लिए ऑफर किया है। मतलब हमारे भारतीय सेना को 1,580 आर्टिलरी तोप की आपूर्ति करने के लिए सरकार तौर पर फ्रांसीसी gunmaker Nexter की तुलना में कहीं अधिक सस्ते सेम टाइप Artillery Gun को लेकर इजराइल कंपनी Elbit Systems ने भारतीय Defence Minister Rajnath Singh को एक पत्र लिखा है। कंपनी के द्वारा ये कहा जा रहा है कि भारत में 400 unit A T H O S एक सौ पचपन एम एम Artillery Gun को Make in India के तहत डेवलप करने के लिए ए टी एच ओ एस मतलब होता है autonomous towed howitzer ordnance system. तो ये Artillery Gun को Make in India के तहत डेवलप किया जाएगा। फिर 70 परसेंट कंपोनेंट स्पेयर पार्ट्स को हमारे भारत की लोकल कंपनियों के द्वारा भारत में डेवलप किया जाएगा, जिसके लिए कंपनी के साथ ToT transfer of technology हमारे भारतीय कंपनी के साथ ये कोलाबोरेशन में करेगा। तो ये offer Elbit system Israel company के तरफ से ये ए टी एच एस आर्टिलरी हमारे स्वदेशी Artillery Gun को देखते हुए दिया जा रहा है। यदि हम यहाँ पर Make in India का वेपन सिस्टम डेवलप को लेकर टर्म एंड कंडीशन को देखें, यदि कोई भी विदेशी कंपनी भारत में Make in India का हिस्सा बनेगा तो कम से कम 50% से अधिक Make in India के तहत डेवलप कंपोनेंट या स्पेयर पार्ट को अपने प्रोडक्ट में इस्तेमाल करेगा। फिर ये जो 50% से ज़्यादा कंपोनेंट हमारे भारत में डेवलप किया जाएगा तो ये जो कंपनी हमारे लोकल कंपनियों के साथ ToT के तहत मतलब transfer of technology collaboration के माध्यम से हमारे भारत में डिजाइन डेवलप और manufacture किया जाएगा, जो कहीं ना कहीं हमारे देश को टेक्नोलॉजी वेपन टेक्नोलॉजी के क्षेत्रों में फ्यूचर में एक बड़ी उपलब्धि हासिल करवाएगा। मतलब साफ साफ ये tender को लेकर डिफेंस मिनिस्ट्री इंडिया की तरफ से 1100 Artillery Gun को लेके ये शर्त रखा गया है कि जो कंपनी गन को पूरी तरीके से Make in India के तहत और ये टर्म एंड कंडीशन के साथ साथ 50% स्वदेशी हिस्सा बनेगा तो वही कंपनी हमारे भारत में अपने डिफेंस प्रोडक्ट को यहाँ पर manufacture करेगा और इंडियन आर्म फोर्सेस को प्रोवाइड करने के साथ साथ फॉरेन को भी यहाँ से एक्सपोर्ट करेगा। तो ये टर्म एंड कंडीशन को लेके इजराइल कंपनी Elbit Systems के तरफ से अपने आर्टिलरी को लेके सहमति दिया गया है। फिर ये Artillery Gun डेवलप को लेके हमारे डिफेंस मिनिस्ट्री के तरफ से और एक शर्त भी रखा गया है। सो फ्रेंड्स, इसी तरह लेटेस्ट Defence Update देखने के लिए डिफेंस अपडेट भारत को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। हमारा हर एक नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाइए, ऑल पर प्रेस कीजिए। मतलब ये Artillery Gun को हमारे देसी company Ordnance Factory Board OFB के साथ ToT मतलब transfer of technology के तहत डेवलप किया जाएगा, जो ये शर्त को इजराइल कंपनी Elbit Systems के तरफ से माना गया है। अगर हम A T H O S autonomous towed howitzer ordnance system का बात करें तो ये एक एक सौ पचपन M M fifty two calibre artillery system है, जो इजरायली Elbit तरफ से डिजाइन और डेवलप किया गया है। ये मिनिमम 5 किलोमीटर से 40 किलोमीटर तक स्टैंडर्ड अम्यूनिशन के साथ टारगेट कर सकता है। 30 सेकंड में 3 राउंड फायर कर सकता है, 3 मिनट में 12 राउंड फायर कर सकता है और 1 घंटे या 60 मिनट में 42 राउंड्स या 42 बार फायर कर सकता है। साथ साथ ये हाईटेक तोप में हाईटेक इलेक्ट्रॉनिक्स राडार सिस्टम को लगाया गया है, जो इसे बैटलफील्ड में मास्टर बनाते हैं। और ये ATHOS artillery gun का पर यूनिट का कॉस्ट 1.49 मिलियन, जो कि हमारे इंडियन करेंसी में 17.3 करोड़ रुपया बनता है। Friends, special Israel company Elbit system के तरफ से हमारे इंडियन आर्म फोर्सेस का 1180 artillery gun रिक्वायर्ड को देखते हुए ये गन को पेश किया जा रहा है। सो फ्रेंड्स, ये था टॉपिक, आशा करता हूँ ये आपको जरूर अच्छा लगा होगा। तो बड़ा थम्स अप दीजिए, Defence Update Bharat को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।